आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप proteinuria की समस्या से जूझ रहे हैं तो आपको अपनी डाइट में कौन सी सब्जियों को शामिल करना चाहिए। हम आपको proteinuria में खाए जाने वाली उन बेस्ट सब्जियों के बारे में बताएंगे जिनका सेवन आपको proteinuria की समस्या से राहत दिला सकता है। तो अगर आप भी proteinuria या फिर किडनी से जुड़ी किसी भी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे channel stop kidney dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि आखिर ये proteinuria होता क्या है। दरअसल proteinuria शरीर में होने वाली एक ऐसी हेल्थ कंडीशन है जिससे यूरिन के रास्ते प्रोटीन का लॉस होने लगता है। आमतौर पर ऐसा तब होता है जब हमारी किडनी प्रोटीन को फिल्टर करने में फेल हो जाती है और फिर यूरिन के रास्ते प्रोटीन का लॉस होने लगता है। लेकिन आज हम proteinuria में खाई जाने वाली उन खास सब्जियों के बारे में आपको बताएंगे जिनसे कि आप अपनी समस्या को कम कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आप proteinuria की परेशानी में कौन-कौन सी सब्जियों को खा सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आता है घिया। घिया ये एक ऐसी सब्जी है जो proteinuria की समस्या के लिए अच्छी मानी जाती है। घिया में मौजूद कई तरह के vitamins, zinc और magnesium जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो proteinuria की परेशानी के साथ-साथ किडनी की समस्या के लिए भी अच्छे साबित होते हैं। तो चलिए अब दूसरे नंबर पर मौजूद सब्जी की बात करते हैं। तो दूसरे नंबर पर आती है मूली। तो मूली को आप proteinuria की समस्या में ले सकते हैं। मूली के अंदर एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपकी proteinuria की परेशानी के लिए अच्छे माने जाते हैं। इसके अलावा आप proteinuria में राहत के लिए तोरी, टेंडा, परवल और करेला जैसी सब्जियों को भी खा सकते हैं और इनके सेवन से अपनी proteinuria की समस्या में राहत पा सकते हैं। तो ये हैं वो सारी सब्जियां जिन्हें proteinuria की समस्या में खाया जा सकता है। तो अगर आप proteinuria की समस्या से परेशान हैं तो हमारे द्वारा बताई गई इन सब्जियों को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।